प्रहा टाइम्स फिल्म अभिनेत्री नूतन के बंगले में तीन फरवरी को चूरी की घटना हुई थी जिसमें एक आरोपी संजय सुभास भंडारी को ठाने क्राइम ब्रांच यूनिट एक ने कलवा भासकर नगर से गिरफतार कर लिया है मुमरा रिती बंदर शुरंग के पास फिल्म अभिनेत्री नूतन का बंगला है जिसके मालिक मोहनीश बहल है तीन फरवरी को रात एक बजे संजय सुभास भंडारी अपने दो साथियों के साथ इस बंगले की छट से बंगले में दाखिल हुआ था चोरों ने नल पाइप लोहे के सामानों के साथ हित्यादी कई सामानों की चोरी की मगर इसी दवरान दो वाचमेन वहाँ पर तैनात थे भानुदास शरप्पा और रूप सिंग विश्व कर्मा बंगले के अंदर से कुछ आवाजे सुनाई दी इन्हें और जैसे ही इन दोन वाचमेन का सामना चोरों से हुआ, चोरों ने बुरी तरह से लाठी और डंडो से इन दोनों वाचमेनों की पिटाई कर दी, इन दोनों वाचमेनों को नभी मुंबई इंदरावती अस्पताल में भर्ती किया गया है, जाहिन का इलाज चल रहा है इसी भी ठाने अपरा साखा एक के संदीप बागुल को जानकारी मिली कि ये आरूपी संजय सुभास भंडारी कलवा भास का नगर में है जिसके बाद वरिष्ठों के मार्क दर्शन में वरिष पुलिस निचग नितन ठाकरे रणवीर बयाज संदीप बागुल अभीराज कुर संजय सुभास भंडारी को पकड़ लिया पुश्टाच में इसने अपना जुर्म भी कबूल किया है और अपने दो साथियों का नाम भी बताया है आरूपी संजय को आईपीसी की धारा 394 के तहत मामला दर्शकार आरूपी को अपरास शाखा ने मुम्रा पुलिस को सौब द किया है वही ठाने अपरास साखा एक की टीम ने ही 10 किलो गांजे के साथ एक आरूपी को गिरफतार किया है अपरास साखा एक के संदीब बागुले को जानकारी मिली कि कलवा शिवाजी अस्पताल के पास एक बेक्ती नशीला पदार्थ बेचने के लिए आने वाला है जिसक के बाद इस से पूछताच की गई और इसकी तलाशी ले गई तो इसके पास से 10 किलो गांजा बरामद हुआ जिसकी कीमत 1,50,000 रुपए है आरूपी का नाम देवदाज सांताराम खेरे बताय जा रहा है और इसकी मोटर साइकल और मोबाइल भी जब्त कर लिया गया है तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाट की ताजा तकन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें